अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आप लोगों के लिए बनाया है chicken tikka biryani. उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। ये रेसिपी मैंने काफ़ी सिंपल और होम इंग्रेडिएंट्स से ही बनाया है, मैंने कोई फैंसी इंग्रेडिएंट्स नहीं लिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो chicken लिया है। अब ये आधा किलो chicken मैंने लिया है और आधा किलो मैं चावल लूँगी। तो यहाँ पे मैं एक किलो की biryani बनाने वाली हूँ। ये chicken को हमें मैरिनेशन करना है क्योंकि हमें chicken tikka biryani बनाना है। तो chicken tikka के लिए पहले हमें मैरिनेशन करना ज़रूरी होता है। तो अब मैं मैरिनेशन के लिए अभी स्टार्ट करूँगी। तो यहाँ पे मैंने डाला है मैरिनेशन के लिए। तो सबसे पहले डालूँगी मैं यहाँ पे दो चम्मच दही। जैसे ही दही डाल दूँगी तो यहाँ पे मैं डालूँगी एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक आधी टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून एवरेस्ट का तंदूरी मसाला पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च, और मैं यहाँ पे ग्रीन चिली पेस्ट भी डालूँगी, यानी कि हरी मिर्च की पेस्ट। यहाँ पे मैंने तीन हरी मिर्च की पेस्ट डाली है। हमें, मुझे तीखा ज़्यादा पसंद है इसलिए मैं tikka में तीखा होना तो टेस्ट अच्छा आता है, इसलिए मैंने तीन डाला है। अगर आपको कम तीखा पसंद है तो आप एक डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दी हूँ और नमक डालूँगी अपने स्वाद अनुसार। अब हमें क्या करना है, ये सारे मसालों को chicken से अच्छी तरीके से कोट कर लेना है।
मैं ये जो सारे मसाले हैं वो chicken को से कोट कर लूँगी और हमें chicken को मैरिनेट करने के लिए रख देना है। तो यहाँ पे मैं chicken मैरिनेट करने के लिए रख दूँगी तकरीबन आधे घंटे के लिए फ्रीज़ में। अगर आप चाहे तो ओवरनाइट भी कर सकते हैं या आधे घंटे के लिए के लिए भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधे घंटे के लिए रखा है, तो जैसे आप चाहे वैसे कर सकते हैं। अब हम चाहेंगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो अभी यहाँ पे मैं एक पैन लिया है, यहाँ पे मैंने दो टेबल स्पून ऑयल डाला है और मैं ये जो सारे आलू है उसे फ्राई कर लूँगी। तो आलू फ्राई करना है हमें, मैंने पहले ही आलू फ्राई कर लिया है। तो जैसे आलू को फ्राई करने के लिए काफ़ी टाइम लग जाता है तब तक अभी मैं इसलिए मैंने chicken मैरिनेट भी कर लिया है ताकि वो हमारा chicken मैरिनेट भी हो जाएगा आधे घंटे तक और यहाँ पे हमारे आलू भी फ्राई हो जाएंगे। और मैं आपसे लोगों से ये भी कहूँगी कि मैं ऑलरेडी बिरिस्ता बना के रख दी हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे बिरिस्ते की कोई क्लिप नहीं बताई हूँ क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी बिरिस्ता बना हुआ है। तो यहाँ पे अब मैं आलू फ्राई करने के लिए रख दी हूँ। अब हमारे आलू फ्राई हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे लग रहे हैं सुनहरे आलू। तो ये हमारे आलू फ्राई हो चुके हैं। हम आप लोगों को भी इसी की तरह ही आलू फ्राई हो करना है और एकदम धीमी आंच पे। तो आलू फ्राई होने के बाद हमारा आधा घंटा भी हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पे एक फ्राई नॉन स्टिक का फ्राई पैन लूँगी, इसमें तेल डालूँगी और अब मैं क्या करूँगी, जो chicken हम लोग ने मैरिनेट करने के लिए रख दी है वो सारी chicken अब हम फ्राई करने के लिए रख देंगे। तो अब मैं पैन में सारी chicken डाल रही हूँ और अब मैं इसे फ्राई करने के लिए हल्की आंच पे रख दे रही हूँ।
मैंने सारे chicken रख दी हूँ और जो उसमें जो बचा हुआ मसाला था उसमें पानी से वो सारा मसाला निकल के उसमें डाल दी हूँ। और अब हम chicken का लीड, ये जो पैन का लीड है वो बंद करके उसे फ्राई करने के लिए रख देना है। तो थोड़ा दस पंद्रह मिनट के बाद मैंने देख ली, आप देख सकते हैं कि chicken अच्छी तरीके से गल भी गया है और जो मसाला है वो भी पक चुका है और ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। तो इस स्टेज पे हमारी chicken हो चुकी है रेडी। अब tikka बनाना है तो हमें क्या करना है, जो ये chicken के पीसेस है उसे गैस पे सेक लेना है। तो यहाँ पे मेरे पास वो जाली वाला पैन वो नहीं है, कड़ा जो बोलते हैं ना मच्छी फ्राई करते हैं या तंदूरी के लिए यूज़ करते हैं, वो नहीं है मेरे पास। इसलिए मैंने क्या किया है, इसे डायरेक्टली गैस के बर्नर पर रख के उसे एक एक बोटियों को पीसेस जो है उसको सेक रही हूँ मैं अच्छी तरीके से। ज़्यादा भी ब्राउन ब्लैक ब्लैक नहीं सेकना है, हल्का ही सेक लेना है। तो यहाँ पे अब मैं सेक रही हूँ। इसी तरीके से आप लोग देख, आप लोग देख सकते हैं उसके थोड़े थोड़े कॉर्नर्स पे वहाँ पे ब्लैक नज़र आ रहा है, वही असली tikka होता है और इसी से ही उसका ओरिजिनल टेस्ट आता है और काफ़ी अच्छी लगता है। ये हो गया है, अभी हमारा फ्राई हो गया है। अब मैं गैस का बर्नर ऑफ़ कर दूँगी थोड़ी देर से और उसे निकाल लूँगी और दूसरे पीसेस को इसी तरीके से ही बर्नर पे रख के थोड़ा सेक लूँगी। अगर आपके पास वो जाली वाला है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, मेरा नहीं है मेरे पास, इसलिए मैंने ये वाला मेथड यूज़ कर लिया है। तो ये फाइनली अब मेरा हो चुका है। अब मैं इसे बंद कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। और मैं आप लोगों को अभी बता रही हूँ कि ये देखिए कि हो चुका है ये एक। मैंने अभी बाकी दूसरे भी कर लिए हैं, आप देख सकते हैं दूसरों को भी मैंने करके बता दिया है। हमें ज़्यादा नहीं करना है, बस हल्का हल्के से कर लेना है। तो ये हमारा जो chicken tikka है वो रेडी हो चुका है एकदम से। अब हमारा chicken tikka रेडी हो चुका है। अब हम चलते हैं उसके मसाले की तरफ, क्योंकि biryani में मसाला ना हो तो मज़ा ही क्या है। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है, पैन में मैंने तेल डाल दिया है दो से तीन टेबल स्पून, और मैंने यहाँ पे चार से पाँच मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक कट करके रख दिया है। अब मैं ये प्याज को फ्राई कर लूँगी और ये प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं होने देना है। मैं और एज़ यूजुअल हमेशा यही कहती हूँ कि उसे हल्का गोल्डन ब्राउन ही रख देना है। तो प्याज मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फ्राई होने के बाद मैं उसमें टमाटर मिक्स कर दूँगी। टमाटर ऐड करने के बाद ये दोनों को चीज़ दो चीज़ों को साथ में ही फ्राई होने के लिए रख दूँगी, क्योंकि प्याज को ब्राउन होने के लिए थोड़ा टाइम लगता है और आलू को न, सॉरी टमाटर को नरम होने के लिए भी वो थोड़ा टाइम लगता है।
तो थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं कि प्याज और आलू दोनों भी नरम हो चुके हैं। प्याज ने अपना कलर भी चेंज कर दिया है, बस यही हमें कलर चाहिए। तो अब इस स्टेज पे अब हम डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद मैं पहले उसे मिक्स कर लूँगी ताकि जो कलर है वो उसका आ जाए, जो ओरिजिनल रेड कलर है वो मिल जाए हमें ऑयल में। तो देखिए हमें वही जो जैसा कलर चाहिए था वैसे ही मिल गया है। तो मैंने यहाँ पे सब मिक्स कर ली हूँ। अब लाल मिर्च पाउडर मिक्स करने के बाद मैं इसमें डालूँगी दो टेबल स्पून धनिया पाउडर। यहाँ पे मैंने एक बड़ी स्पून यूज़ किया है, मतलब वो तकरीबन छोटी दो टेबल स्पून हो। तो यहाँ पे मैंने दो टेबल स्पून धनिया पाउडर डाल दी हूँ। फिर इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और ये धनिया पाउडर को भी मैं इसमें मिक्स कर लूँगी सारे मसाले में। ये अभी हमारा जो सारा मसाला वो मिक्स हो गया और मैं अभी बाकी के जो मसाले हैं वो ऐड कर दूँगी इसमें। अब मैं इसमें जो बचे हुए मसाले वो है तो ये अब यहाँ मैं यहाँ पे सबसे पहले डालूँगी जो अदरक, लहसुन और धनिए का जो पेस्ट है, मैंने मतलब उसे हमें ग्रीन हरा, हरे मसाले का पेस्ट कहते हैं, वो डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने एक बड़ा बाउल लिया है, उसका डाल दिए हरे मसाले का पेस्ट। हरे मसाले में मैंने थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच हल्दी मस, हल्दी पाउडर और नमक। ये सारे चीज़ों को ऐड करने के बाद ये देखो नमक भी डाल दी हूँ मैंने। यहाँ पे नमक डालना है अपने स्वाद अनुसार। और ये सारी चीज़ें डालने के बाद मैं इसे थोड़ा सा पानी डालूँगी और इसके भुनने रख दूँगी। तो जो सारा मसाला है वो हमें उसे पकाने रख देना है। तकरीबन पाँच से दस मिनट उसे आप बार बार चेक करते रहिए कि हमारा पस मसाला पक चुका है या नहीं। ऑयल सेपरेट होने लग जाए और कनीदार मसाला हो जाए तो यहाँ पे मैं लीड डाल रही हूँ मसाला पकने के लिए। तो तकरीबन पाँच से दस मिनट के बाद मैं देखूँगी तो हमारा मसाला रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कि काफ़ी कलर भी अच्छा आया है और ऑयल भी सेपरेट हुआ है। मुझे ज़्यादा ऑयली नहीं पसंद है। तो अब मैंने पैन को निकाल के रख दी और मैंने क्या किया, जो chicken tikka की जो बोटी थी मैंने हम लोगों ने फ्राई करके रखे थे वो ऐड कर ली हूँ। और जो आलू थे जो हमने फ्राई करके रखे वो भी सारे मसाले में ऐड कर दी हूँ। तो अब ये मसाले में मतलब टेस्ट भी आ जाए और ये मसाले में मिक्स भी हो जाए। अब मैं क्या करूँगी, हमें इसे धुंगार देना है कोल आ, कोल की। तो मैंने एक कटोरी ली हूँ, उसमें कोल रखी हूँ और उसे थोड़ा सा हल्का मतलब उसे फुला ली हूँ, मतलब उसके ऊपर मैंने असली घी डाल के उसे के ऊपर ढक्कन डाल के उसके धुंगार के लिए रख दी हूँ। जो उसकी स्मोक आते हैं ना, उससे जो टेस्ट आता है वो काफ़ी अच्छा होता है, इसलिए मैंने ऐसे करी हूँ। तो ये भी हो चुका है हमारा मसाला रेडी। मसाले के बाद अब हम फाइनल स्टेज पे आएंगे जो कि है चावल। बासमती, यहाँ पे मैंने तकरीबन आधा किलो बासमती चावल लिया है। तो इस बासमती चावल को मैंने ऑलरेडी एक घंटे पहले से ही भिगो के रखा है। अगर हम चावल को भिगो के रखते हैं तो वो अच्छी तरीके से बन जाते हैं। तो एक घंटे के बाद मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन लिया है, यहाँ पे मैंने चार ग्लास पानी डाल दिया है। एक यहाँ पे दूसरा ग्लास चला गया, और फिर मैं इसमें थोड़े गरम मसाले डाल दूँगी, जैसे कि ज़ीरा डाल दिया है, दालचीनी डाल दिया है और पुलाव पत्ती भी डाल दूँगी इसमें। मुझे पुलाव पत्ती की खुशबू बहुत अच्छी लगती है, इसलिए मैं हर चीज़ में पुलाव पत्ती का यूज़ करती ही हूँ। अब ये पुलाव और अभी ये जो पानी को हमें उबाल लाना है तो जैसे ही पानी का जो उबाल आना शुरू हो जाएगा तो हमें ये चावल ऐड कर देना है। अब मैंने वो चावल का पानी सारा निकाल के वॉश करके रख दिया था। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी और ये चावल को मिक्स करके उसमें मैं नमक डाल दूँगी अपने स्वाद अनुसार और चावल को पकने रख दूँगी। अभी हमें यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये चावल को पूरी तरीके से नहीं पकाना है। हमें यहाँ पे चावल को सेवेंटी फाइव परसेंट तक ही पकाना है, पूरी तरीके से नहीं पकाना है। तो थोड़ी देर के बाद हमारे चावल हो चुके हैं, पक गए हैं। आप देख सकते हैं थोड़े और गीले हैं, पूरी तरीके से नहीं पके हैं, क्योंकि जो पूरी तरीके से पकते हैं वो एकदम सूखे सूखे लगते हैं। यहाँ पे और गीले हैं और मैंने उसको तोड़ के भी बताया है तो वो दो टुकड़ों में टूट जाता है, तो इसलिए वो गीले हैं। अब बस ये स्टेज पे हमारे चावल परफेक्ट है। तो अब हमें क्या करना है, थोड़े से चावल एक प्लेट में निकाल के लेना है और थोड़े से चावल इसी बर्तन में रख देना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से चावल निकाल ली हूँ और थोड़े चावल रख दी हूँ। तो अभी जो नीचे का लेयर है इसके ऊपर अब मैं वो जो सारा tikka मसाले, tikka मसाला का जो लेयर है वो डाल दूँगी। तो ये हमारी सेकेंड लेयर होगी। biryani का हम दम देने के लिए लेयर बाय लेयर नीचे चावल, फिर बीच में मसाला और ऊपर फिर से चावल डाल देंगे। तो ये सारा मसाला मैं इसमें लगा लूँगी। सारा पूरा कवर कर लेना है, कोई भी चीज़ जगह बाहर बाकी नहीं रहनी चाहिए, सारी चीज़ें कवर होनी चाहिए मसाले से। अब मैं ये सब कुछ इसमें डाल रही हूँ। अब जैसे ही मसाला हो गया, अभी डाल के हो चुका है, मसाले का लेयर कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हम लोग जो बचा हुआ चावल है जिसे हम लोग ने ऑलरेडी सेपरेट करके रखे हैं, वो उसका लेयर डाल देंगे। यहाँ पे ये भी लेयर कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे दो कलर का यूज़ कर रही हूँ, जो कि है ऑरेंज एंड ग्रीन। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो। फिर इसमें मैं गार्निशिंग के लिए धनिया डालूँगी, धनिया के पत्ते उसे बारीक कट करके। और यहाँ पे मैंने बिरिस्ता डाल दी, मैंने ऑलरेडी कहा था बिरिस्ते के लिए यहाँ पे मैंने बिरिस्ता डाल दिया है। और ये जो chicken है अभी इसे हमें दम पे डालने के लिए रख देना है। तो यहाँ पे मैंने 10 मिनट के लिए दम पे रख दिया था स्लो आंच पे। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं इतना उसका वेपर स्टीम सारी निकल रही है। और ये हमारी chicken biryani recipe की पूरी कंप्लीट हो चुकी है। और ये चावल भी अच्छी तरीके से पक भी गए हैं और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अगर आप मेरी रेसिपी की तरह बनाएंगे तो आपकी काफ़ी तारीफ़ें हो जाएगी घर में। तो यहाँ पे अब मैं अब इसकी प्लेट में निकाल रही हूँ सारी biryani. आप देख सकते हैं कि काफ़ी खूबसूरत नज़र आ रही है। Thank you.